जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका। और आज का जो टॉपिक है वो है उड़ान पब्लिकेशन की बुक से चैप्टर 55 झारखंड की मिट्टियाँ। झारखंड की मिट्टी से बहुत सारे सवाल आते हैं, तो आज मैं पूरा आपको ये चैप्टर पढ़ाने जा रहा हूँ। पूरा ध्यान से देखिएगा और पूरा एकदम इसको नोट कर लीजिएगा। तो पहला जो है वो है निर्माण प्रक्रिया की दृष्टि से झारखंड में अवशिष्ट मिट्टी पाई जाती है, अनरिसाइड्यूल सॉइल पाई जाती है। कौन सी मिट्टी? अवशिष्ट मिट्टी पाई जाती है। अब पठारी इलाकों में जमीन के अंदर खनिज एवं चट्टानों के अपक्षयन के परिणाम स्वरूप निर्मित अवशेष से बनी मिट्टी अवशिष्ट मिट्टी कहलाती है। देखिए क्या कह रहा है उसको देखिए, कह रहा है कि पठारी इलाकों में जमीन के अंदर खनिज एवं चट्टान के चट्टानों का अपक्षयन के परिणाम स्वरूप जो मिट्टी बनती है उसका जो अवशेष रहता है उस अवशेष मिट्टी को अवशिष्ट मिट्टी कहते हैं। चलिए आगे देखिए, झारखंड में पाई जाने वाली मिट्टी छह प्रकार में वर्गीकृत किया जा सकता है। कितने प्रकार में? छह प्रकार में। झारखंड में मिट्टी का वर्गीकरण आप देख सकते हैं। पहला विस्तार है ये, लाल मिट्टी कहाँ है? तो छोटा नागपुर में। कहाँ कहाँ है उसको आप देखिए। छोटा नागपुर में कौन कौन मिट्टी है? तो लाल मिट्टी है। यह झारखंड की सर्वप्रमुख मिट्टी है। यह मिट्टी छोटा नागपुर के लगभग 90 प्रतिशत भाग में पाई जाती है। कितने प्रतिशत भाग में? 90 प्रतिशत भाग में। और दामोदर घाटी का गोंडवाना क्षेत्र तथा राजमहल उच्च भूमि को छोड़कर संपूर्ण छोटा नागपुर क्षेत्र में लाल मिट्टी की अधिकता है। ठीक है, लाल मिट्टी की अधिकता है किसको छोड़कर? तो दामोदर घाटी का गोंडवाना क्षेत्र तथा राजमहल उच्च भूमि को छोड़कर। अब आ जाइए इस मिट्टी में, इस मिट्टी में यानी लाल मिट्टी में फेरिक ऑक्साइड और बॉक्साइट की अधिकता ज़्यादा है, जिसके कारण इसका रंग लाल हो जाता है और कहीं कहीं इस मिट्टी का रंग पीला, धूसर, भूरा और काला भी मिलता है। राज्य के हजारीबाग व कोडरमा क्षेत्र में अभ्रक मूलक लाल मिट्टी तथा सिंहभूम व धनबाद के कुछ भागों में लाल काली मिश्रित मिट्टी पाई जाती है। नीस एवं ग्रेनाइट के अवशेष से निर्मित होने तथा नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी से युक्त होने के कारण इसकी उर्वरा शक्ति कम हो जाती है। इसकी उर्वरा शक्ति क्यों कम होती है? तो नीस एवं ग्रेनाइट के अवशेष से बनने के कारण इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी है। इसके लिए यह मिट्टी ज्वार, बाजरा, रागी, गन्ना, मूंगफली आदि की खेती के लिए बहुत ही उपयुक्त होती है। अब है मिट्टी का नाम, विस्तार है राजमहल क्षेत्र में काली मिट्टी है। विशेषता देखिए, विशेषता है, इस मिट्टी को रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है तथा यह काले रंग, काले एवं भूरे रंग की होती है। और इस मिट्टी का निर्माण अत्यंत बारीक कणों से होता है, अतः पानी पड़ने पर यह मिट्टी चिपचिपी हो जाती है। इस मिट्टी में लोहा, चूना, मैग्नीशियम तथा एलुमिना का मिश्रण पाया जाता है। इस मिट्टी में आपका नाइट्रोजन, जैविक पदार्थ तथा फास्फोरिक एसिड की कमी पाई जाती है। बेसाल्ट के अपचयन से निर्मित यह मिट्टी कपास की खेती हेतु अत्यंत उपयोगी है, किंतु राजमहल क्षेत्र में इस मिट्टी में धान एवं चने की खेती की जाती है। चलिए आगे देखते हैं। अब है लेटराइट मिट्टी, विस्तार है इसका कहाँ कहाँ है? तो पलामू का दक्षिणी क्षेत्र में, रांची का पश्चिमी क्षेत्र, संथाल परगना, पूर्वी राजमहल क्षेत्र, सिंहभूम का ढालभूम क्षेत्र। चलिए इसके बारे में देख जानते हैं। यह गहरे लाल रंग की होती है तथा इसमें कंकड़ की अधिकता होती है। इस मिट्टी का निर्माण मानसूनी जलवायु की आर्द्रता तथा शुष्कता में क्रमिक परिवर्तन के फलस्वरूप उत्पन्न परिस्थितियों के प्रभाव स्वरूप हुआ है। और इस और सिंचाई साधनों की सहायता से इसमें मुख्यतः चावल तथा मोटे अनाज की कृषि की जाती है। अब आ जाइए, मिट्टी का नाम रेतीली मिट्टी है। विस्तार इसका पूर्वी हजारीबाग व धनबाद में है। इस मिट्टी में लाल तथा पीले रंग का मिश्रण पाया जाता है। इस मिट्टी में मोटे अनाजों की कृषि की जाती है। दामोदर घाटी क्षेत्र में मूलतः फुसफुस बलुई मिट्टी पाई जाती है। मिट्टी का नाम जलोढ़ मिट्टी, विस्तार संथाल परगना में। इसके बारे में विशेषता जानिए पूरा डिटेल से। यह झारखंड में पाई जाने वाली नवीनतम मिट्टी है, जिसमें मृदा परिच्छेदिका का विकास नहीं हुआ है। राज्य में भांगर यानी पुराना जलोढ़, खादर यानी नवीन जलोढ़, दोनों प्रकार की जलोढ़ मृदा पाई जाती है। राज्य में साहिबगंज के उत्तरी एवं उत्तर पश्चिमी भाग में भांगर यानी पुराना जलोढ़ तथा पूर्वी भाग एवं पाकुड़ जिले के क्षेत्र में खादर यानी नवीन जलोढ़ पाया जाता है यानी पाई जाती है। और इस मिट्टी में, ठीक है, इस मिट्टी में चूना एवं पोटाश की अधिकता जबकि नाइट्रोजन एवं ह्यूमस की कमी पाई जाती है। धान एवं गेहूं के लिए अत्यंत उपयुक्त मिट्टी है ये जलोढ़ मिट्टी। आ जाइए अब मिट्टी का नाम अब्र अभ्रक मूलक मिट्टी। विस्तार कहाँ कहाँ पाया जाता है ये? तो ये पाया जाता है आपका कोडरमा, मांडू, झुमरी तलैया और बड़का गांव। इसके बारे में पूरा डिटेल जान लीजिए।
अबरक के खानों के समीप यह मिट्टी पाई जाती है। कोडरमा, झुमरी तलैया, मांडू और बड़का गांव के क्षेत्रों में इस मिट्टी के पाए जाने के कारण इस क्षेत्र को अबरक पट्टी के नाम से जाना जाता है। अब है इस मिट्टी का रंग हल्का गुलाबी होता है तथा कुछ स्थानों पर नमी के कारण इसका रंग पीला हो जाता है और यह मिट्टी अत्यंत उपजाऊ होती है। लेकिन इन क्षेत्रों में जल की कमी के कारण इस मिट्टी में समुचित ढंग से कृषि कार्य संभव नहीं हो पाया है। चलिए आगे देखते हैं झारखंड की मृदा। तो झारखंड में कितने प्रकार की मिट्टी है स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, इसमें दिया हुआ है, आपको अभी हम बताए हैं छह प्रकार की। एक बार दोहरा लीजिए, लाल मृदा, काली मृदा, लेटराइट मृदा, रेतीली मृदा, जलोढ़ मृदा और अभ्रमूलक मृदा। अन्य गौण मिट्टी समूह। अब अन्य मिट्टी समूह के बारे में जान लीजिए। मिट्टी का विस्तार, मिट्टी का नाम है अपरदित कगारों की मिट्टी। विस्तार है तीव्र ढालयुक्त क्षेत्र और विशेषता है यह मिट्टी पतली तथा पथरीली है। यह निम्न उर्वरता वाली मिट्टी है। इसमें आपका सरगुजा, कुर्थी, कुर्थी, मक्का आदि की खेती की जाती है। चलिए मिट्टी का नाम जानिए। उच्च भूमि की धूसर पीली मिट्टी है। विस्तार जो है इसका, इसका विस्तार है पलामू तथा गढ़वा के ऊंची पठारी क्षेत्र में और इस मिट्टी की उर्वरता मध्यम से उच्च स्तर की होती है। चलिए मिट्टी का नाम है धात्विक गुणों से युक्त मिट्टी। विस्तार है पश्चिमी सिंहभूम का दक्षिणी भाग। विशेषता इस मिट्टी का रंग लालिमा युक्त होता है और यह मिट्टी कम उर्वर होती है, याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। आगे है मिट्टी का नाम है विषम जातीय मिट्टी। विस्तार है इसका पश्चिम सिंहभूम के मध्यवर्ती एवं उत्तरी भाग तथा सरायकेला के क्षेत्र में। चलिए यह मिट्टी आपका, यह मिट्टी विभिन्न मूल के चट्टानों के अवशेषों से के मिश्रण से निर्मित होती है और उच्च भूमि में इसका रंग पीला तथा निम्न भूमि में काला व धूसर होता है और इसमें मध्यम स्तर की उर्वरता पाई जाती है। चलिए आगे देखते हैं। मिट्टी का स्थानीय नाम जान लीजिए। चिकनी मिट्टी, इसका स्थानीय नाम केवाल, चीटा, नगरा, गोबरा, हलमाद और हासा है झारखंड में। दोमट मिट्टी का नाम है खैरसी, चरका, लोबो, बालसुंदर, आराहासा है। और बलोई दोमट मिट्टी का नाम है बाला, गौरिस, जारिया, गिटलहासा, गीटा लहासा। भूमि का स्थानीय नाम भूमि या टाण, उच्च भूमि जिसको बोलते हैं उसको टाण बोलते हैं। ये आपका दिहार, भीठा, भारसी और बारी होता है। और दौन नीची भूमि को, या आपका हो गया गाढ़ा, बहियार, घोघरा, जा, चौड़ा, कनारी, याद रखिएगा। तो दोस्तों ये था आपका झारखंड की मिट्टी के बारे में। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।